Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं उल्लास और आज की जो क्लास है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे आप अपनी Typing speed को इंक्रीज़ कर सकते हैं दो से तीन गुना। ठीक है, उसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है और क्या बेस्ट वे होगा, और साथ ही साथ मैं आपको बुक्स भी बताऊंगा कि बेस्ट बुक कौन सी है इसके लिए, ताकि आप उसको ले करके प्रैक्टिस कर सको बेस्ट वे में। ठीक है, तो सारी चीज़ें बेसिकली इस वीडियो में आपको कवर हो जाएगी। जो ही आपका डी ई एस टी या सी पी टी की तैयारी कर रहे हो, टाइपिंग मॉड्यूल आप अगर आपको टॉप टाइपिंग अगर आपको करनी है तो टाइपिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। ठीक है, तो पूरा कंप्लीटली वॉच करिएगा। S S C, C G L, C H S L दोनों के लिए आपको हेल्पफुल होगा ये वीडियो। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं सी पी टी और डी ई एस टी की। C P T, D E S T दो बेसिकली टीयर फोर में, S S C C G L tier four में आपके जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें आपके दो मॉड्यूल होते हैं, एक तो सी पी टी होता है और एक डी ई एस टी होता है। ठीक है, सी पी टी जो होता है वो जिन लोगों के नाम थर्ड लिस्ट में होते हैं वो सी पी टी देते हैं, और जिनके नाम केवल फोर्थ लिस्ट में होते हैं वो केवल डी ई एस टी देते हैं। ठीक है, डी ई एस टी और सी पी टी जो होते हैं दोनों के दोनों ही क्या होते हैं, क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं। ठीक है, यानी कि इनको कम क्वालिफाई करना कंपलसरी नहीं है, क्वालिफाइंग नेचर, अगर आप इनमें फेल भी हो जाते हो तो भी आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि आपको अदर पोस्ट मिल जाती है, राइट। तो ये एक तरह से कंपलसरी नहीं होते, क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं। बस आपको क्या करना होता है डी ई एस टी में, डी ई एस टी में आपको पंद्रह मिनट की एक टाइपिंग मिलती है, टाइपिंग मॉड्यूल होता है जिसमें टू थाउजेंड वर्ड्स जो है, टू थाउजेंड की डिप्रेशंस जो है आपको करनी पड़ती है पंद्रह मिनट में। ठीक है, तो अराउंड सत्ताईस वर्ड्स पर मिनट का जो है आपका एवरेज बनता है, यानी आपकी अगर स्पीड सत्ताईस वर्ड्स पर मिनट है तो आप आसानी से कर सकते हो इस पैसेज को। ठीक है, तो दो हज़ार की डिप्रेशन जो है आपको प्रेस करने होते हैं पंद्रह मिनट में, राइट। बाकी अगर हम यहाँ पर बात करें सी पी टी की, क्योंकि डी ई एस टी में केवल टाइपिंग होती है, इसमें और कुछ नहीं होता। अगर आप सी पी टी देते हो, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट देते हो, तो इसमें दो चीज़ें और बढ़ जाती हैं, आपका एम एस एक्सेल और पावर पॉइंट। ठीक है, अगर केवल डी ई एस टी देते हो तो डी ई एस टी के लिए जो होगा वो केवल और केवल आपका वर्ड प्रोसेसिंग होगा, यानी टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, और कुछ नहीं होगा। अगर आप सी पी टी देते हो, अगर आप सी पी टी दे रहे हो तो उस केस में ये तीनों ही आपको देने पड़ेंगे, यानी वर्ड प्रोसेसिंग भी आपको, टाइपिंग भी टेस्ट देना होगा, एम एस एक्सेल पर आपको शीट मिलेगी उसके हिसाब से आपको शीट बनानी होगी, और एम एस पावर पॉइंट पे आपको पावर पॉइंट स्लाइड बनानी होगी। ठीक है, तो ये आपका सी पी टी का मॉड्यूल होता है जिसमें तीनों चीज़ें होती हैं, word processing, M S Excel और एम एस पावर पॉइंट। ठीक है, केवल डी ई एस टी में टाइपिंग होती है और कुछ नहीं होता, राइट। तो ये बेसिकली आपका सिलेबस है जो कि आपको कंप्लीट करना होता है सी पी टी के अंतर्गत, राइट। अब बात करते हैं मेनली कीबोर्ड की कि कैसे आपको अपनी स्पीड बढ़ानी है, क्योंकि स्पीड बढ़ाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो है तो आप डी एस टी क्वालिफाई नहीं कर पाओगे, इसलिए आपकी Typing speed काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। और नॉर्मली अगर आप प्रैक्टिस करते हो, थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिस करते हो तो भी आप थर्टी वर्ड्स पर मिनट तक आ जाओगे आराम से, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको इसके लिए प्रैक्टिस करनी है कीबोर्ड पर, ठीक है। ज़्यादातर स्टूडेंट ये भी गलती करते हैं कि वो मोबाइल के कीपैड पे टाइपिंग करने की कोशिश करते हैं। तो मोबाइल में टाइपिंग करना और कीबोर्ड में टाइपिंग करना दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं। तो क्योंकि आपको एग्ज़ाम में कीबोर्ड पे टाइप करना है, इस वजह से आपको आपको क्या करना है, कीबोर्ड पर ही प्रैक्टिस करनी है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना बेटर रहेगा, उतनी उतना ही आपका टाइम कम लगेगा, ठीक है। और आप उतना ही एक्वेंटेड हो जाओगे और कीज़ आपको याद हो जाएंगी सारी, ठीक है। अब इसके लिए लर्न अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन, आपको अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन याद रखनी होती है। अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन याद रखने के लिए एक फॉर्मेट होता है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये जैसे कीबोर्ड है, यहाँ पर ए एस डी एफ और सेमीकोलन एल के जे, ये जो होती है आपकी फिंगर की पोजीशन होनी चाहिए कीबोर्ड में, ठीक है। कीबोर्ड की फिंगर की पोजीशन यही होनी चाहिए। इसी के हिसाब से जब आप इनको प्रैक्टिस करोगे तब धीरे धीरे आपका हाथ सेट होगा। आपसे आपको ए से लेकर जेड तक सारे अल्फ़ाबेट जब रट जाएंगे अच्छे से, उसके बाद आप धीरे धीरे जब प्रैक्टिस करना शुरू करोगे आपकी स्पीड ड्रास्टिकली बढ़ेगी, ठीक है। थोड़ी बहुत नहीं, बहुत तेज़ी से बढ़ेगी जब आप इस तरह से जब अपने सारे पाँच की पांचों उंगलियां, दो, दो, दसों उंगलियों का अगर आप उपयोग करोगे तो, ठीक है। तो आपको पोजीशन अपनी पहले सेट कर लेनी है, जो होम रो इसको बोलते हैं, तो होम रो पे पोजीशन सेट करोगे उसके हिसाब से टाइपिंग करना शुरू करोगे, ठीक है। उसके साथ साथ आपको टच टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है, यानी कीबोर्ड को देखना नहीं है। कीबोर्ड पर जो फिंगर्स हैं, जैसे कि यहाँ पर आप फिंगर अपनी प्लेस कर दोगे और फिर आपको प्रैक्टिस करनी है बिना देखे, केवल स्क्रीन पर देखना है, ठीक है। या फिर जो आप कंटेंट टाइप कर रहे हो उसको देखना है, आपको कीबोर्ड नहीं देखना। कीबोर्ड अगर आप देखोगे तो आप उतने फास्ट नहीं कर पाओगे, राइट। तो यहाँ पर आपको टच टाइपिंग का थोड़ा सा ध्यान रखना है, टच टाइपिंग करने की प्रैक्टिस करनी है। और सबसे बेस्ट अप्रोच क्या होगी कि आपको डेली एक घंटा प्रैक्टिस करनी है। और किस तरह से प्रैक्टिस करनी है, पंद्रह पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, ठीक है। यानी कि आपको एक पैसेज ले लेना है, पंद्रह मिनट तक आपको पूरी प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद दूसरा पैसेज पंद्रह मिनट तक फिर पैसेज प्रैक्टिस करोगे। ऐसे ही आप बीच में टाइम ब्रेक भी ले सकते हो। तो एक घंटा एटलीस्ट आपको एक दिन में प्रैक्टिस करनी है और पंद्रह पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में करोगे। उसके बाद आप एनालाइज करोगे कि आप कितने वर्ड्स कर पा रहे हो या आपकी ओवरऑल की डिप्रेशन कितने बन रहे हैं, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा कि अभी आपकी एक्चुअल स्पीड क्या है और आपको कितनी बढ़ानी है या कम कर, या जितनी और बढ़ाना चाहते हो बढ़ानी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको रहेगी। इसके लिए सबसे बेस्ट अप्रोच यही है कि आपको अपनी फिंगर की पोजीशन सबसे पहले होम रो पे सेट करनी है, उसके बाद बाकी की कीज़ जो है उसी के अनुसार आपको प्रेस करनी है, ठीक है। और इसके लिए आपको आपको क्या करना है, एक ये मैजिकल वर्ड है, ये आपको ये, ये टाइप करना है, the quick brown fox jumps upon right over a lazy dog. ये क्या है, इस ये जो सेंटेंस है इसमें सारे ए से लेकर जेड तक सारे अल्फ़ाबेट्स आ जाते हैं, ठीक है। तो ये जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतने ही फास्ट आपकी क्या होगी, उंगलियां चलने लगेंगी ए से जेड तक सभी अल्फ़ाबेट्स में, ठीक है। तो आपको क्या करना है, रेगुलरली डेली कम से कम एक पेज पहले यही टाइप करना है, the quick brown fox jumps upon right over a lazy dog, ठीक है। इस पूरे को आपको एक पेज सबसे पहले टाइप करना है, उसके बाद आपको एक पैसेज उठाना है अपने हिसाब से और उस पैसेज को टाइप करना है। तो डेली जब आप हफ्ते दस दिन रेगुलरली ये चीज़ करोगे तो आपके हाथ बहुत तेज़ी से, आपकी फिंगर्स बहुत तेज़ी से चलने लगेंगी और आप बहुत फास्ट टाइप कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी स्पीड को बहुत ही फास्ट ड्रास्टिकली चेंज कर सकते हो। इसके अलावा आपको मैं रिकमेंड करूंगा आप ये बुक ले लेना, ठीक है, अनुपम की टाइपिंग मास्टर बुक, ठीक है। इसमें आपको एक हिंदी इंग्लिश दोनों का मिलेगा, लेकिन आपको इंग्लिश का ही टाइपिंग करना है, ठीक है, हिंदी का नहीं करना है। आप इंग्लिश वाले पोर्शन को टाइपिंग करना। इनिशियली आपको कीज़ पर फोकस करना पड़ेगा। इस पूरी बुक को एक बार जो है अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर डालो, जितना भी अभी आपके पास टाइम बचा है उस हिसाब से आप अच्छे से प्रैक्टिस कर डालिए। जो बेसिक होम रो होम रो हैं, और इसी में आपको स्टेप वाइज सारा बता दिया जाएगा, ठीक है। जैसे कि मेरे को यहाँ पर कुछ आपको अलग से वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी टाइपिंग में। अगर आपके पास ये बुक है तो इसमें आपको लेसन वाइज जो है सारा दिया होगा, आपको जो जो चीज़ें दी हैं, जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं उनको जस्ट फॉलो करना है, ठीक है, और बस प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि प्रैक्टिस ही ओनली की है जो आपको सक्सेस तक पहुँचा सकती है, ठीक है। बस ये बुक ले लो, प्रैक्टिस करना शुरू करो और लग जाओ, बिल्कुल अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना शुरू कर दो, और कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। टाइपिंग के लिए बुक सफिशिएंट है और कुछ भी नहीं करना है आपको, राइट दोस्तों। इसके अलावा कुछ डी एस टी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं बताना चाहूँगा आपको, वो आप लोग समझ लो। जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसमें टू थाउजेंड की डिप्रेशंस आपको करनी होती हैं, वो भी फिफ्टीन मिनट्स में, पंद्रह मिनट में, और ऑन एवरेज जो है आपकी स्पीड कितनी होनी चाहिए, सत्ताईस वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए, राइट। अब एग्ज़ाम में क्या होता है, एग्ज़ाम में जब आप जाओगे तो आपको सैम्पल टाइपिंग शीट मिलेगी दो मिनट की, ठीक है। टाइमर जो होगा वो ऑन होगा स्क्रीन पर, और आप अपने हार्ट सेट कर सकते हो दो मिनट में टाइप करके जो भी मैटर वहाँ पे आ रहा है। तो आप चेक कर लेना सारी जो कीज़ हैं वो प्रॉपर काम कर रही हैं, जैसे कि बैक स्पेस, इंटर, टैब, ये सारी कीज़ जो है प्रॉपर तरीके से काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, ठीक है। जो दो मिनट का पैसेज होगा उसको जब आप एक बार टाइप कर लोगे उसके बाद आपके पास रियल पैसेज आएगा, एक्चुअल पैसेज आएगा, ठीक है। और जब सब लोग लाउडली जो है आपके पास, जब सब लोग टाइप करने लगेंगे तो कीबोर्ड का साउंड आएगा बेसिकली, क्योंकि सभी लोग टाइप कर रहे होंगे, तो वो थोड़ा सा आपको ध्यान ध्यान भटका सकता है आपको, तो उससे आपको पहले से ही पता होना चाहिए, बाकी टाइपिंग जो होती है आपकी डीएसटी में काफ़ी आसान होती है। CPT डीएसटी दोनों में एक ही तरह की टाइपिंग होती है, आपको पैसेज दिया जाएगा सिंपल, और उसमें कोई भी न्यूमेरिक या स्पेशल कैरेक्टर नहीं होता, ठीक है। यानी कि सिंपल सा टेक्स्ट होता है, उस टेक्स्ट को ही आपको क्या करना होता है, सिंपली आपको लिखना होता है, राइट। और बाकी जब आप टाइप पूरा कर लोगे तो उसके बाद आपको चेक करना है कोई मिस्टेक तो नहीं हो गई, ठीक है। यानी कि जो भी पैसेज है उसको एक बार रिव्यू कर लेना, ठीक है। रिव्यू करने से आपको जो भी मिस्टेक वगैरह होंगी वो आप सही कर सकते हो, करेक्शन कर सकते हो, करेक्शन अलाउड होता है, ठीक है। तो जो भी आपके पास टाइम बच रहा है, एक दो मिनट का अगर लास्ट में बचता है टाइम आपके पास, तो आप अपनी मिस्टेक्स वगैरह चेक कर सकते हो कि कोई मिस्टेक्स ना हो, ठीक है। और जब आपका टाइम ओवर हो जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा, ठीक है। जो भी कंटेंट आपने टाइप किया होगा ऑटो सेव हो जाएगा, आपको मैनुअली करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। और उसके बाद फाइनली आपको क्या करना होगा, उसका प्रिंट आउट निकाल देना होगा बस, और उसी के हिसाब से आपकी जो शीट है वो इवेलुएट की जाएगी, ठीक है। तो बस इतना सा रहता है, इतना सा शेड्यूल रहता है, और इन्हीं चीज़ों को आपको पता होना चाहिए, राइट। और I hope आपको समझ आ गया होगा कि आप अपनी स्पीड दो से तीन गुना कैसे बढ़ा सकते हो। सिंपली आपको ये जो सेंटेंस है इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, इससे आपके सारे के सारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो आपके प्रैक्टिस में आ जाएंगे। बाकी इस बुक को ले लोगे, इस बुक में आपको सारा अच्छे से कवर कराया गया एक एक चीज़, तो और कुछ आपको कहीं से तैयार करने की नहीं ज़रूरत पड़ेगी, सारी चीज़ें इसी बुक में आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो जस्ट प्रैक्टिस के लिए सफिशिएंट है बुक, इनको आप लीजिए और प्रैक्टिस में लग जाइए। जितने भी दिन आपके पास बचे हैं आपके एग्ज़ाम के लिए, उन दिनों में आप अच्छे से प्रैक्टिस कर डालिए, राइट दोस्तों। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा, बढ़िया लगा होगा। और आप अगर नए हो तो चैनल पर तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, इस पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा, क्लासेस की नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाती है ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, ठीक है। और आपको कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा लिंक में, तो वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो और आप सर्च भी कर सकते हो स्टडी गुरु पाठशाला, राइट। और साथ ही साथ आप मुझे अनअकैडमी पे ही फॉलो कर सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर कर देना अपने सभी वीडियो, सभी शेयर में, सभी ग्रुप्स में, सभी व्हाट्सएप ग्रुप में, सभी जगह पर जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उन सब में। और आप अगर नए हो चैनल पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना इस चैनल को, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.